नमस्कार दोस्तों मेरी चैनल में आपका स्वागत है मैं आज आपको कुरुश्या से बटर्फ्लाई बनाना सिखाऊंगी तो बटर्फ्लाई बनाने के लिए मैंने वाइट रेड और गोल्डन कलर का तागा ले रख है मैंने ये तो हम सबसे पहले बनाएंगे वाइट कलर के तागे से बनाएंगे तो हमने सबसे पहले बना लेनी है तो हमने सबसे पहले बना लेनी है मैजिक चैन मैजिक चैन हम ऐसे बनाएंगे इस तरीके से हमने बनानी है मैजिक चैन अब हमने लेनी है एक चैन हमारी बनगी तो हमने लेनी है दो चैन एक दो दो चैन लेनी है अब हमने एक डबल कुरुस्या करना है डबल कुरुष्या ऐसे करना है कुरुष्या हम ऐसे घुमा के ऐसे गोली के अंदर करने है हमने तीन फंदे होगे अब दो के अंदर से निकालना है फिर दो के अंदर से डबल कुरुष्या एक कर दिया हमने अब हमने लेनी है तीन चैन एक, सोरी तीन नहीं, चार चैन लेंगे हम यहापे, दो, तीन, चार, यह हमने ले लिए हैं यहापे चार चैन, अब हम यहापे तीन डबल क्रोश्या करेंगे, इसी के अंदर करने हैं, तीन डबल क्रोश्या, एक, दो, तीन, यह कर ले, तीन डबल क्रोश्या, फिर से हम यहापे लेंगे, चार चैन, एक, दो, तीन, चार, चार चैन ले लिए, फिर से हम तीन डबल क्रोश्या करेंगे, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोश्या कर ले, फिर से हम चार चैन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, ये तीन बना दिये हमने दो और ऐसे ही बनाना है फिर से हम तीन डबल कुरुश्या करेंगे एक दो तीन डबल कुरुश्या कर दिये फिर से हम चार चैन लेंगे एक दो तीन चार चैन लेने के बाद हमने सीर्फ करने हैं हाँ पर दो डबल कुरुश्या करने हैं एक एक और करेंगे हाँ पर दो यह दो डबल लास्ट में दो डबल कुरूश है हमने शुरुवात में भी दो के थे लास्ट में भी दो के थे और यहां पर चार चैन हर जगे हमने चार चैन ले रखे हमने और यहां दो यहां दो और यहां पर तीन डबल कुरूश है यहां पर भी तीन यहां पर भी तीन डबल गुरुश्याँ में चुप एक डबल गुरुश्या और लास्ट में दो कि ऐसे पिनागी को ऐसे हमने खीच लेना है जो चोटे आले गइसको इस तरह के से हमने तागा खीच लेना है आज अब इस तागी को कट कर लिंगे अब हम गोल्डन कलर के ताग से करेंगे दूसरा राउंड गोल्डन कलर का तागा लगा लेना है यहां पर यहां पर गोल्डन कलर का तागा तो हम यहां पर बंद के आता तागा तो हम यह सुल्टी साइड से इधर इधर पर लगा लेंगे तागा गोल्डन कलर के तागे से यहाँ पर जो यह फस्ट बॉक्स बनाएं जो यह डिबा फस्ट इस वाले में यहाँ पर लगा लेंगे हम ले लेंगे इस वाले तागे को है ऐसे और यहाँ पर हम ले लेंगे तीन चैन लेनी हमने एक, दो, तीन, तीन चैन लेली, जो यह नीचे जो वाइट तागा है, इसको भी हम छिपाते हुए छिपा देंगे यहाँ पर, बाद में नीच पाना पड़ेगा यहाँ पर, यहाँ पर आप करने हैं, हमने दो डबल कुरो से करने हैं, यह कर लिए हैं, दो डबल कुरो से कर रहा हैं, यहाँ पर मैंने, अब इसके बाद हमने लेनी हैं, यहाँ पर पांच चैन लेनी हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच चैन ले लिए हैं, फिर वापस इसी बॉक्स में, हमने इसी बॉक्स में फिर से करने हैं, तीन डबल कुरोश्या करने हैं, इसी बॉक्स में तीन डबल कुरोश्या करने हैं, एक, दो, तीन, इसी में हमने तीन डबल कुरोश्या कर लिया, यह इस तरीके से सेफ आएगा, इसका, ऐसे, अब हमने, इसी बॉक्स में ऐसे ही इसी परकार करना है, गुमाना है, सीदे इसी डबल कुरोश्या कर लिया है, सीधे यहां से यहां, सीधे जाना है इसमें, दूसरे बॉक्स में, यह हमारे चार बन जाएंगी, चार बन रखें, तो इनके अंदर करना है, हमने डबल करोश्या, तीन डबल करोश्या करेंगे हमें, यहां पर भी, एक, दो, तीन, यह तीन डबल करोश्या कर लिया, अब हम लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चैन लेनी है, फिर से हम इसी बॉक्स में, तीन डबल करोश्या करेंगे, एक, दो, तीन, इसी में तीन डबल करोश्या हमने कर लिये, फिर से हम आप दूसरे बॉक्स में जाएंगे, यहां सीधे, ऐसे ही डबल करोश्या कर देना है, जैसे इसमें किया था, सीम उसी तरीके से करना है, तीन डबल करोश्या करना है, एक, दो, तीन, अब पाँच चेन लेनी है, एक, दो, तीन, चार, पांच फिर से तीन डबल कुरुशा करना इसी के अंदर एक, दो, तीन तीन डबल कुरुशा कर लिए अब हम इस लास्ट बॉक्स बचाए हमारा यहां पर इसके अंदर जाएंगे तीन डबल कुरुशा करेंगे इसमें एक, दो, तीन तीन कर लिए अब पांच चैनल लिएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच अब वापस इसी में तीन डबल कुरुशा करेंगे एक, दो, तीन, तीन डबल कुरुशा कर लिए ये, इस तरीके का सेफ आजाएगा ऐसे अब हम रेड कलर की तागे से करेंगे इस तागे को ले लेंगे, यहाँ पर लगा लेंगे ऐसे इस तरीके से ये कर लिया, अब इस तागे को भी हम कट कर लेंगे इसको ऐसे निकाल लेंगे ये, अब हमने करना है रेड कलर की तागे से करना है, इधर साइड से करना है तो हम जो ये फर्स्ट चैन है यहाँ पर, यहाँ से ले लेंगे रेड कलर का तागा ले लेंगे ऐसे ले लेंगे, फर्स्ट फंदे में ऐसे अब हमने यहाँ पर सीधे यहाँ पर कर लेना है डबल करोश्या कर लेना है, इस वाले बॉक्स में यह फर्स्ट जो यह बॉक्स है यहाँ पर, जहाँ पर पाँच चैन ली थी उस बॉक्स में यहाँ पर चार डबल करोश्या करना है एक दो तीन चार यह चार डबल करोश्या कर लिया अब हम लेंगे तीन चैन लेंगे एक दो तीन तीन चैन ली अब इसको यहाँ पर यह जो फंदा है यहाँ पर इस जो इसके और जो यह नीचे से ही डबल करोश्या रखा है यहाँ पर उपर यहाँ पर इन दोनों में डालेंगे ऐसे ऐसे तागा लेना है फिर फिर इस तागी को इस वाले फंदे को इस के अंदर निकालेना है ऐसे फिर वापस यहाँ पर डबल करोश्या कर देना है इसे इसी में चार डबल कुरुष्या करने हैं वापस से एक दो तीन चार ये इस तरीकी का सेफ आएगा ये ऐसे अब जो ये यहाँ पर जो ये फस्ट ये फस्ट ये बॉक्स है जो यहाँ पर इन दोनों के बीच में यहाँ पर यहाँ पर हमने हाप कुरुष्या कर लेना है ऐसे सिंगल कुरुष्या कर लेना है ऐसे अब हम सीधे यहाँ से इस वाले बॉक्स में बनाएंगे चार डबल कुरुष्या जैसे यह बनाएं सेम ऐसे बनाना है यहाँ पर एक दो तीन चार डबल कुरुष्या कर ले फिर से हम तीन चैन लेंगे एक दो तीन चैन लेनी है यहाँ पर फिर से यहाँ पर यह जो फंदा आए यहाँ और यह डबल कुरुष्या कर लेना है और इसके अंदर इससे जोड़ लेना है इसको ऐसे अब फिर से यहां पर चार डबल कुरोश्या करेंगे ऐसे उसी के अंदर करने है चार डबल कुरोश्या एक दो तीन चार अब सेम उसी तरीके से करना है सेम वैसे ही करना है जो यहां इन दोनों के वीच में इसको जोड लेना है जोड़ना नहीं सोरी यहां पर हाप डबल कुरोश्या कर लेना है ऐसे अब सेम इसमें भी वैसे ही करना है फिर यहां पर जोड़ लेना है फिर इसमें भी सेम ऐसे ही बना लेना है यह कर लिया है मैंने यहां पर अब हम यहां पर जोड़ लेंगे यह यहां पर भी हाप करोश्या कर लेंगे सिंगल करोश्या कर लिया है यहां पर भी ऐसे इस तरीके से करना है single crochet फिर यहां पर भी जोड लेना है इसमें यहां पर हाप crochet कर लेना है सीधे यहां से यहां पर हाप crochet करना है और फिर यह white color वाले में भी यह और यह तागे भी छिपाते रहनें ये दूनों golden and white ऐसे सिंगल कर लेंगे यहां से भी सीधे कि यहां पर भी हाप कर लेंगे कि यह ऐसे यहां से पूरा यहां तक हम हाप कर रुष्या करते हुआ हैं और यहां पर जोड देंगे लास्ट में आपर जोड लेना है इसको ऐसे उसलाना इसमें इसी कर दो का altogether कर लेंगे ऐसे इस तरीके से यह अ कि यह सारी जो भी है इनको कट कर लेंगे क्योंकि यह मैंने चिपा लिए हैं बनाती हुई तो इनको सब को कट कर लेंगे अब हमने इस तागे को भी छिपा लेना है हमने अब हमने यहाँ से रेट कलर का तागा लगाना है यहाँ से यह है कि यह सुर्टी यहां पर अब हम ओरंजी कलर के तागे से कर लेते हैं यहां पर ओरंजी कलर का तागा लगा लेंगे ऐसे इस तरीके से औरेंजी कलर का तागा लगाना है फिर ऐसे घुमाना है फिर यहाँ पर इसको इसके अंदर ले लेना है ऐसे इसी तरीके से जोड़ते हुए जाना है ऐसे ऐसे इस तरीके से जोड़ते हुए जाना है अब हमने ले लेनी है यहाँ पर एक दो बीश चैन ले लेनी है अब हमने हर चैन में जोड़ते हुए जाना है जोड़ना ऐसे है फिर फंदे में डालना है फिर इसको इसके अंदर ले लेना है यहाँ पर फंदे में ऐसे ही जोड़ना है हर चैन में ऐसे ही जोड़ना है सेम जाना है इसके अंदर ऐसे लेना है फिर इसको इसके अंदर निकालेना है ऐसे हम यहाँ से यहाँ तक ऐसे ही जोड़ते हुए जाएंगे यह इस तरीके से आएगा ऐसे अब हमको इसको यहाँ पर ही जोड़ना है यह बीच में एक बन की अब सेम हमने एक और ऐसे ही बनानी है बीच चैन लीनिय उपर को फिर जोड़ते हुए आना है सेम इसी तरीके से यह ऐसे ही जोड़ते जोड़ना है यह ऐसे ही सेम हर फंदे में जोड़ना है फिर वापस यहीं पर बीच में जोड़ लेना है इसको फिर हमने तागा कट कर लेना है थैंक यू यह बन गई है बटरफलाई ऐसे झाने है जोड़ते हुआ है बटर जोड़ना है इस्टे जोड़ते हैं बटरे हैं आना है झाल झाल